सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का poshan tracker ऐप की एक और नई वीडियो में। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे poshan tracker ऐप में Anganwadi सेविका और Anganwadi sahaika ka profile update कैसे करना है। जैसे कि एक नया अपडेट भी आया हुआ है poshan tracker ऐप में, तो उसके बारे में भी जानेंगे। तो ये जो नया अपडेट है वो 20.3.1 का एक नया अपडेट आ चुका है। तो सभी Anganwadi सेविका बहनें इस अपडेट को प्ले स्टोर से जाकर ज़रूर अपडेट कर लें। तो उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि जो poshan tracker ऐप का मोड वाला ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। और सबसे पहले हम लोग यहाँ पे Anganwadi सेविका का प्रोफाइल अपडेट के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे आप लोग क्या करना है, व्यू प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं कि पहले यहाँ पे जो Anganwadi सेविका का प्रोफाइल अपडेट दिखा रहा है वो ऐसा नहीं दिखा रहा था। इस अपडेट के बाद अब आप लोग यहाँ पे उसका नाम वगैरह जो भी है उसको चेंज कर सकते हैं। पहले यहाँ पे जो नाम था वो एल एस के डैशबोर्ड से ही चेंज हो रहा था, लेकिन अब आप लोग यहाँ पे खुद से ही जो नाम है वो एज पर आधार जैसा नाम है वो आप लोग यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग बहुत सारा कमेंट भी आया हुआ था कि जो नाम हम लोग का यहाँ पे डैशबोर्ड पे चढ़ा हुआ है, poshan tracker ऐप में चढ़ा हुआ है, वैसा हम लोग का आधार कार्ड में नहीं है, तो इसको कैसे चेंज कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप लोगों के लिए ईजी हो गया है। अब आप लोग यहाँ पे एडिट करके खुद से अपना नाम जो है कि यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग अपना नाम यहाँ पे डाल लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डाल लीजिएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो जो स्टार मार्क दिया गया है वो भरना आप लोगों को बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे आधार पे स्टार मार्क दिख रहा है, नेम में स्टार मार्क दिख रहा है, डेट ऑफ बर्थ में स्टार मार्क दिख रहा है, तो ये मैंडेटरी है, इसको भरना अनिवार्य है। जहाँ पे स्टार मार्क नहीं है वो आप लोग भर भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं मोबाइल नंबर में स्टार मार्क दिया हुआ है और यहाँ पे जो मोबाइल नंबर दिया गया है उसको हाइड कर दिया गया है। ये विभाग के तरफ से ही इसको हाइड रखा गया है। ठीक है, यहाँ पे इसको आप लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस में भी आप लोगों को स्टार मार्क नहीं दिख रहा है, तो ये भी आप लोग छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो है इसको भी छोड़ सकते हैं। आप लोग चाहें तो यहाँ पे इसको डाल सकते हैं। इतना कुछ करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो अकाउंट सक्सेसफुली अपडेटेड हो जाएगा, यानी कि आपका जो आधार है और जो नाम है वो आप लोगों का यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा। तो चलिए हम लोग फिर से चेक करते हैं जो हमने इनका प्रोफाइल अपडेट किया है वो अपडेट हुआ है कि नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी इनका जो ग्रीन टिक है वो नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब है कि अभी इनका बैंक अकाउंट डिटेल्स भरना अनिवार्य है। जब यहाँ पे इनका बैंक अकाउंट डिटेल्स भर देंगे तो आपका यहाँ पे ग्रीन टिक का साइन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पे बैक करते हैं और यहाँ पे सहायिका का जो प्रोफाइल अपडेट है उसको खोल के दिखाते हैं। तो इनका यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन टिक लग चुका है, इनका आधार वेरीफाई हो चुका है। साथ ही साथ इनका जो बैंक अकाउंट डिटेल्स है वो भी यहाँ पे वेरीफाई कर दिया गया है। इसलिए आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि इनका ग्रीन टिक यहाँ पे दिखा रहा है। तो इसी प्रकार से Anganwadi सेविका का भी यहाँ पे आप लोग बैंक अकाउंट डिटेल्स भर देंगे तो यहाँ पे जो ग्रीन टिक का निशान है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इसी प्रकार की जानकारी के लिए लाइक जरूर करें और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।